नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं section313 ऑफ CrPC की, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के section313 की, जो कोर्ट को पावर देता है एक्यूज को एग्जामिन करने की। तो दोस्तों ये सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे एक वीडियो तो मैंने पहले बनाया हुआ है, बट एक supreme court ने रिसेंटली judgement दी है indrakunwar versus state of chattishgarh की, जिसमें supreme court ने 12 प्रिंसिपल्स लेट डाउन किए गए हैं रिगार्डिंग section313। तो वैसे तो सारा सेक्शन सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, तो हम देखेंगे supreme court ने इन पॉइंट्स में क्या कहा है, क्या supreme court ने समराइज करा है section313 के बारे में। उससे पहले हम दोस्तों देख लेते हैं कि section313 एक्चुअली कहता क्या है CrPC का। तो section313 CrPC का दोस्तों, it is about power to examine the accused by the court, यानी कोर्ट की पावर के बारे में है एग्जामिन करने के लिए रिगार्डिंग एक्यूज को। तो ये कहता है दोस्तों, इसका फर्स्ट क्लॉज कहता है, in every inquiry और trial for purpose of enabling the accused personally to explain any circumstances appearing in evidence against him, the court may at any stage without previously warning the accused put such question to him as the court considers necessary. यानी कि मुकदमे की किसी भी स्टेज पे कोर्ट एक्यूज को बिना वार्न किए उससे पूछ सकती है कि आप हमें ये बताइए कि आपको इस रिगार्डिंग क्या कहना है, जो, अ, जो कोर्ट को लगता है कि नेसेसरी क्वेश्चन है फॉर, you know को जो उसके अगेंस्ट आ रहा है सब्सटेंस इन एविडेंस, राइट। दूसरा ये जिसका सब क्लॉज है दोस्तों, वो कहता है, यहां आप देखिए, यहां मे का यूज है और यहां पे जो है शेल का यूज है, मतलब ये मैंडेटरी है, ये कोर्ट की चॉइस है। A is choice, B is mandatory. The court shall after the witness for the prosecution have been examined and before he is called for his defense question him generally on the case. अब दोस्तों, अब यहां देखिए कि ड्यूरिंग द ट्रायल कोर्ट का क्वेश्चन करना इज डिस्क्रिशन, मे, मे का यूज है, लेकिन after all the witnesses have been examined और before defence evidence the word used is shall, मतलब ये कोर्ट के लिए जरूरी है।
जो स्टेटमेंट ऑफ एक्यूज्ड होती है कोर्ट में आ, सभी गवाहों के बाद 313 में, वो यहाँ से वो पावर आती है और ये एक नेसेसरी है ये कराना कोर्ट के लिए, इसको कोर्ट स्किप नहीं कर सकता। Provided that in summons case where the court has dispensed with the personal attendance of accused, it may also dispense with the examination under clause B. यानी कि समन्स केस में जब पर्सनल अपीयरेंस से किसी एक्यूज को छूट दे रखी है तो कोर्ट 313 से भी छूट दे सकता है। अब इसमें ओथ एडमिनिस्ट्रेट नहीं कराई जाती है to the accused when he is examined under subsection 1, right. Third ये कहता है the accused shall not render himself liable to punishment by refusing to answer. अब वो किसी सवाल का जवाब नहीं देता है तो आप उसको उसके अगेंस्ट नहीं समझेंगे, यानी कोर्ट उसके अगेंस्ट उसे नहीं समझ सकता। और by giving false answer to them, यानी वो चाहे तो उसको फॉल्स आंसर भी दे सकता है बट उसके अगेंस्ट नहीं समझा जाएगा उसे। इसका मतलब ये है कि बेसिकली प्रोसिक्यूशन को अपना केस प्रूव करना पड़ेगा, एक्यूज ने कुछ बोल दिया उससे कुछ नहीं होता, राइट। The answer, हालाँकि कोई भी गलत जवाब नहीं देता, ज्यादातर एक्यूज्ड अगर कुछ एक्सप्लेन नहीं करना चाहते तो they, they choose to refuse to answer, they remain silent, right, क्योंकि गलत जवाब देने से एक गलत इंप्रेशन तो आता ही है। Now the four says the answer given by accused may be taken into consideration in such inquiry or trial and put in evidence for or against him. अब वो उसके खिलाफ पढ़ा तो जा सकता है। In any inquiry into or trial for any other offense which such answers may tend to show he has committed. यानी कि दूसरा मुकदमा जो उससे रिलेटेड है उसमें उसको पढ़ा जा सकता है, राइट, जो एक्सप्लेनेशन उसने दी है। फिफ्थ ये कहता है दोस्तों, the court may take help of prosecutor and defence counsel in preparing relevant questions which may be put to the accused and court may permit filing of written statement by accused as sufficient compliance of this section. यानी कि कोर्ट प्रोसिक्यूशन और डिफेंस काउंसिल की मदद ले सकता है, क्वेश्चनर प्रिपेयर करने के लिए और, अ, उसके लिए एक्यूज को जो है रिटन स्टेटमेंट की भी परमिशन कोर्ट दे सकता है to, uh, to comply with this section, right. But generally अगर आप कोर्ट की प्रैक्टिस देखेंगे तो कु-, जब आप जिस दिन 313 की स्टेटमेंट होती, होनी होती है तो ना तो कोर्ट, अ, डिफेंस काउंसिल से तो खैर कभी भी नहीं पूछता कि क्या-क्या क्वेश्चन पूछने चाहिए। पब्लिक प्रोसिक्यूटर की मदद से कोर्ट एक, अ, क्वेश्चनायर बना के रखता है और उसमें बस you just have to give your answer to the question. ये तो है नॉर्मल प्रैक्टिस, मतलब डिफेंस काउंसिल से कभी नहीं पूछा जाता, जितना मैंने देखा है कि डिफेंस काउंसिल से कभी कोर्ट ने 313 के क्वेश्चन बनवाए हो, राइट। तो ये इस, ये एक्चुअली सेक्शन है। अब देखते हैं कि supreme court ने अपनी judgement में क्या प्रिंसिपल्स लेट डाउन करे हैं। तो दोस्तों judgement है वो indra kunwar versus state of chattishgarh की। तो पहला जो, जो कोर्ट ने समराइज करा है प्रिंसिपल वो है the object evident from the section itself is to enable the accused to explain any circumstances appearing in the evidence against him. यानी कि कोर्ट कहता है कि जो, जो ये सेक्शन है इसका पर्पस ये है कि एक्यूज को मौका दिया जाए कि वो उन सब चीजों को एक्सप्लेन करे जो उसके अगेंस्ट आ रही है एविडेंस में, यानी जिसके सबूत उसके खिलाफ जा रहे हैं। दूसरा दोस्तों कोर्ट कहता है the intent to establish a dialogue between court and the accused. ये यानी कोर्ट कह रहा है कि ये जो section313 है this is basically establishing a dialogue between court and accused, यानी उनके बीच में एक कम्युनिकेशन हो सके, एक, एक you know accused अपना पक्ष भी रख सके। The process benefits the accused and aids the court in arriving at the final verdict. यानी कोर्ट अपने कोई, इससे एक्यूज को फायदा होता है और कोर्ट अपने अंतिम निर्णय पे सही तरीके से पहुँच सकता है। उसके बाद दोस्तों ये कहता है कि कोर्ट कहता है कि the process enshrined is not a matter of procedural formality, यानी कि ये एक महज फॉर्मेलिटी नहीं है, but is based on the cardinal principle of natural justice audi alteram partem. यानी कि कोर्ट ये कहता है कि जब भी, अ, हमारे जो, हमारी जो law है, हमारी indian law में एक प्रिंसिपल है कि किसी को सुने बिना उसके खिलाफ फैसला नहीं दिया जाता। तो कोर्ट कहता है कि ये जो 313 का जो कंप्लायंस है वो एक मेयर फॉर्मेलिटी नहीं है, but it is an opportunity given to accused to explain himself regarding whatever comes against him in the evidence. The ultimate test when concerned with the compliance of section is to inquire and ensure whether accused got opportunity, uh, to, to say his piece. यानी कि ये इसका, uh, जो ये जो 313 की कंप्लायंस होती है इसको हम ये ऐसे देखेंगे कि क्या एक्यूज जो कहना चाहता है उसको उसका मौका प्रॉपर मिला है कि नहीं मिला, हम इसकी इस सेक्शन की कंप्लायंस हुई है या नहीं हुई है, 313 की कंप्लायंस हुई है या नहीं हुई है कोर्ट में, उसको देखने का तरीका ये है कि क्या ट्रायल कोर्ट ने एक्यूज को अपनी बात कहने का मौका प्रॉपर दिया या नहीं दिया।
उसके बाद कोर्ट कहता है दोस्तों, in such a statement the accused may or may not admit involvement, वो अपनी इन्वॉल्वमेंट मान भी सकता है और नहीं भी मान सकता, और एनी इंक्रिमिनेटिंग सर्कमस्टांसेस, यानी कि जो हालात उसके खिलाफ उसमें आ रहे हो, और may even offer an alternate version और इंटरप्रिटेशन, यानी कि वो हो सकता है कि अपना एक बिल्कुल ही अलग नजरिया दे दे। The accused may not be put to prejudice by any omission और इनएडिक्वेट क्वेश्चनिंग, यानी कि गलत सवाल बनाने से कोर्ट के, यानी कि जैसे मान लीजिए कि, uh, something that is not incriminating and that has been put to accused and he answers something else in the, uh, you know in the in, uh, answer, तो उससे उसके अगेंस्ट नहीं पढ़ा जाना चाहिए, राइट। तो वो हो सकता है बिल्कुल ही अपना नया वर्जन ही लिया है, है ना, तो उसको उसका मौका दिया जाना चाहिए। The right to remain silent और any answer to question which may be false shall not be used to his detriment being the sole reason. यानी कि वो किसी कोई या कोर्ट ने मान लीजिए उसके खिलाफ क्वेश्चन फ्रेम करा और वो उस क्वेश्चन के अगेंस्ट साइलेंट रह-, रहता है, he does not explain it, तो सिर्फ इस कारण से कि वो साइलेंट था उसके अगेंस्ट उसको नहीं पढ़ा जाना चाहिए। मतलब देर अगर उसके खिलाफ और भी एविडेंसेस हैं उस चीज को प्रूव करने के लिए तो, तो ठीक है, ठीक है, लेकिन अगर वो सिर्फ एक वही रीजन है कि भाई ये चुप रहा था इसका मतलब इसने करा होगा, तो वो ऐसा नहीं समझा जाना चाहिए। This statement cannot be the sole basis of conviction. सिर्फ 313 की स्टेटमेंट के बेस पे कन्विक्शन भी नहीं हो सकता। And is neither a substantive nor a substitute piece of evidence. It does not discharge but reduces the prosecution burden of leading evidence. 313 के स्टेटमेंट करवा के ऐसा नहीं है कि कोर्ट का जो जिम्मेदारी है कि, अ, prove the, proving the case beyond reasonable doubt, वो उससे डिस्चार्ज हो जाता है कोर्ट, बट ये सिर्फ प्रोसिक्यूशन के जो बर्डन है एविडेंस प्रोड्यूस करने का उसको कुछ कम कर देता है to prove its case. They are to be used to examine the veracity of prosecution case. अब जैसे कि मान लीजिए प्रोसिक्यूशन ने अपनी केस में, अ, यू नो कुछ एविडेंसेस लाए और एक्यूज उस चीज को अपनी 313 की स्टेटमेंट में उ-, उसके रिगार्डिंग एक्सप्लेन करता है तो वो फर्दर बात कंफर्म हो जाती है, तो वो चीज जो है वो प्रोसिक्यूशन के केस को एक तरह से एक उसको यू नो, अ, टेस्टिफाई कर देती है। और अगर जैसे मान लीजिए प्रोसिक्यूशन ने झूठा किसी को फंसाया है तो और वो बंदा अपनी एक्सप्लेनेशन जब कोर्ट में देता है तो कोर्ट को भी एक बेटर you know एक सर्कमस्टांसेस मिल जाते हैं कि what exactly is the case and क्या प्रोसिक्यूशन ने उसको झूठा फंसाया है। राइट right, मतलब ये जो 313 है ये डायरेक्ट डायरेक्ट कम्युनिकेशन है between court and the accused उसके बाद दोस्तों this statement is to be read as a whole one part cannot be read in isolation यानी कि मान लीजिए कि वो व्यक्ति कहता है कि 313 की स्टेटमेंट में कोर्ट उससे पूछता है कि भाई आपके अगेंस्ट ये एविडेंस आ रहा है कि आपने उस व्यक्ति को चाकू से मारा था। ठीक है? अब वो व्यक्ति कहता है कि कोर्ट में, सर, मैंने उसे चाकू से ज़रूर मारा था, लेकिन वो मैंने उसको सेल्फ डिफेंस में मारा था। किसी चीज़ के वो मेरे किसी you know मेरे पे अटैक कर रहा था, उसने मेरे पे हमला करा था, इसलिए मैंने उस पर उसको चाकू से मारा, है ना? उसने इस चीज़ को पूरा बोला। अब आप उसमें से इतना ले लो कि क्या नाम इसने कहा सर कि इसने इसको इसने इसको मारा था तो that cannot be read in isolation उसने बोला कि मैंने इसको मारा था बट इसको मारा मैंने सेल्फ डिफेंस में था। So you have to take it as a whole and one can one part of the statement cannot be taken. Such a statement as not on oath does not qualify as a piece of evidence. क्योंकि ये ओथ पे नहीं होती तो इसलिए उसको सबूत नहीं माना जा सकता under the section 3 of Indian Evidence Act. However, the inculpatory aspect as may be born from the statement may be used to lend the credence to the case of prosecution. यानी कि इससे प्रोसिक्यूशन का केस तो पुख्ता होता है, भले ही वो सेक्शन uh, थ्री के अंदर एविडेंस ना हो। The circumstances not put to the accused while rendering his statement under section are to be excluded from consideration as no opportunity has been afforded to him to explain them. यानी कि जो एस्पेक्ट आपने जैसे कोई एविडेंस उसके अगेंस्ट आया in in the in the in the evidence in the trial और उसका आपने उससे एक्सप्लेनेशन नहीं मांगी, यानी मान लीजिए कि कोर्ट की गलती की वजह से उसका क्वेश्चन फ्रेम नहीं हुआ, उसका क्वेश्चन फ्रेम नहीं करा प्रोसिक्यूशन ने, स्किप हो गया, गलती हो गई, तो उस चीज को उसके कंसिडरेशन से एक्सक्लूड करा जाएगा as has no opportunity has been afforded to him to explain it, right. यानी कि उसको क्योंकि एक्सप्लेन करने का मौका नहीं दिया तो उस चीज को आप कंसीडर नहीं करेंगे। This is very important point.
The court is obligated to put in form of questions all incriminating circumstances to the accused so as to give him an opportunity to articulate his defense. यानी कि वो अपना डिफेंस बना सके, इसलिए उसको जो जो उसके एविडेंस में आ रहा है सब कुछ उससे कोर्ट पूछता है। The defence so articulated must be carefully scrutinized and considered. यानी और जो वो भी, जो भी वो डिफेंस बना रहा है उसको कोर्ट को कंसीडर करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों कोर्ट कहता है non compliance with the section may cause prejudice to the accused and may impede the process of arriving at the fair decision. यानी कि अगर आप इस सेक्शन का कंप्लायंस नहीं करते तो इससे न केवल एक्यूज को नुकसान होता है बट फेयर डिसीजन भी आप करेंगे इसकी भी कोई गारंटी नहीं है।